धमाकेदार दिवाली सिर्फ उत्कर्ष के साथ। इस दिवाली ट्रिपल धमाका ऑफर में मिल रहा है ssc और रेलवे के सभी ऑनलाइन कोर्स पर 90% तक की छूट, तीन महीने की एक्स्ट्रा कोर्स वैलिडिटी और लाइव फ्रॉम क्लासरूम कोर्स के साथ में रिकॉर्डेड कोर्स फ्री। लेकिन ये ऑफर सिर्फ तीन नवंबर तक है। Enrol now.
Hello hi नमस्कार मेरे दोस्त, कैसे हैं आप सभी? मैं धनंजय आप सभी का अपने इस प्यारे से बैच में स्वागत करता हूं, मोस्ट welcome करता हूं अपने ssc utkarsh के इस ऑफिशियल चैनल पर और अपने इस समर्पण सीरीज में फॉर ssc GD। तो चलिए सभी लोगों का मोस्ट welcome है एक बार फिर से मेरे लाल, और जल्दी से सभी के सभी जुड़ जाओ मेरे चीते। उसके बाद शुरू करते हैं आज का टॉप मोस्ट एमसीक्यू। जी हाँ, आज का जो टॉप मोस्ट एमसीक्यू है वो प्रीवियस क्लास जो हम लोगों ने किया था, यानी कल जो किया था उसी के जस्ट आगे चलेंगे। जो हमने होमवर्क दिया था उसको सॉल्व करते हुए हम आगे बढ़ने वाले हैं। तो आप सभी को एक बार फिर से तहे दिल से हेलो है नमस्कार। मस्त रहें, व्यस्त रहें, स्वस्थ रहें। और आज कल धनतेरस था भैया, और आज जो है आपकी वो है क्या, छोटी दीपावली, ठीक है ना? क्या भैया, छोटी दीपावली। तो छोटी दीपावली की भी ढेर सारी आप सभी को शुभकामनाएं हैं। तो चलिए बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सेशन को लाइक शेयर जबरदस्त तरीके से कर देना मेरे लाल। फिर करते हैं अपने इस प्यारे से सेशन की शुरुआत। और इस अपने प्यारे से सेशन में कल हमने यही होमवर्क दिया था, ठीक है। तो होमवर्क से ही अपनी जर्नी आज हम शुरू करने वाले हैं। और होमवर्क का सवाल कितने लोगों ने किया भाई, एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने होमवर्क को प्रॉपर तरीके से सीरियसली लिया है और उसे सॉल्व भी किया है। देखो कितने तरीके से फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड पुरस्कार सात छात्रों के बीच वितरित किया जाना है। सेवन छात्रों के बीच फर्स्ट पुरस्कार एंड then second पुरस्कार एंड then third पुरस्कार। First second and third, first second and third, first second and third, first second and third पुरस्कार, ठीक है भैया। तो फर्स्ट पुरस्कार, सेकंड पुरस्कार एंड थर्ड पुरस्कार, इन तीनों के बीच सात छात्रों के बीच वितरित किया जाना है। तो बताइए मेरे लाल कि इनको कैसे कैसे ये पुरस्कार डिस्ट्रीब्यूट किया गया। तो देखो सात छात्र हैं, सातों छात्रों के बीच हमें तीन पुरस्कार देना है। देखो बच्चे, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि एक ही छात्र फर्स्ट भी आए, वही छात्र सेकंड भी आए, वही छात्र थर्ड भी आए। ऐसा पॉसिबल है? आप खुद बताओ, नहीं पॉसिबल है। एक छात्र एक ही पोजीशन ले सकता है, या तो फर्स्ट या तो सेकंड या तो थर्ड। तो आइए सबसे पहले हम फर्स्ट पोजीशन को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो मेरे पास कुल सात पीपल हैं और फर्स्ट पोजीशन हम इन सातों में से किसी भी एक को दे सकते हैं। इसका मतलब मेरे पास सात पोजीशन, सात इवेंट्स हो सकते हैं। और सेकंड पुरस्कार, अब देखो फर्स्ट पुरस्कार जिसको दे दिए हैं अब उसको सेकंड तो देंगे नहीं, इसका मतलब मेरे पास अब छः ही ऑप्शन बचे जिसमें से हम सेकंड पुरस्कार दे सकते हैं। अब सेकंड भी दे दिया तो सात में से दो पुरस्कार दे दिया, हमारे पास कितने लोग बचे, अब पांच ही लोग बचे, और तो उनको हम थर्ड पुरस्कार पांच प्रकार से दे सकते हैं। और ये सारे के सारे इवेंट्स होने हैं, ये सारे के सारे इवेंट्स होने हैं, तो पाँच छः के तीस और सात तारीख इक्कीस, दो सौ दस, दो सौ दस, तो टू हंड्रेड टेन, दो सौ दस यानी टू हंड्रेड टेन ऐसा है जो आप सभी, आप सभी के बीच ये दो सौ दस प्रकार से ये जो पुरस्कार है वो वितरित किया जा सकता है। वो दस प्रकार से पुरस्कार वितरित किया जा सकता है। ठीक है भैया, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ बच्चे कि क्या आपको मेरी बात, क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही मेरे लाल? उम्मीद करते हैं मेरी बात आप सभी को बहुत प्यार से समझ में आ गई होगी कि कुल दो सौ दस प्रकार से, मतलब जो होमवर्क था उसको भी हमने सॉल्व कर लिया। कुल दो सौ दस प्रकार से हम ये सात लोगों के बीच फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड पुरस्कार दे सकते हैं। अब हम आते हैं अपने दसवें सवाल पे। दसवां सवाल भी हमारा बहुत प्यारा क्वेश्चन है। आइए कैसे करते हैं। कह रहा है पिकनिक के लिए पैकिंग करते समय कोई व्यक्ति है मोहन, वो पिकनिक के लिए पैकिंग कर रहा है। पैकिंग करते समय मोहन ने दो जोड़ी जूते और तीन शर्ट और दो टी शर्ट, चार पतलून और दो जैकेट पैक किए। पोशाक को ऊपरी वस्त्र के रूप में यानी एक शर्ट या एक टी शर्ट पहन सकता है, एक पतलून पहनना है, जूते की एक जोड़ी और एक जैकेट के रूप में परिभाषित किया जाता है। कितनी पोशाकें संभव हैं? तो देखो पिकनिक प्लेस पे गया, अब ध्यान दो वो क्या कह रहा है कि दो जोड़ी शूज लेके गया, मतलब शूज उसके हैं जो दो जोड़ी हैं, और तीन शर्ट, दो T shirt, S H for shirt जो कि तीन है और दो टी शर्ट है, मतलब टी शर्ट जो है उसके पास दो है, दो टी शर्ट है। चार पतलून है, पी फॉर पतलून जो कि चार है, चार पतलून है, और दो जैकेट है, जे फॉर जैकेट, और वो कितना है भैया, वो उसके पास दो है, वो उसके पास कितना है, दो है, वो उसके पास कितना है, दो है, ठीक है ना, दो जैकेट। पोशाक को एक ऊपरी वस्त्र यानी एक शर्ट या टी शर्ट, मतलब जो ऊपरी वस्त्र है, ऊपरी वस्त्र है उसके पास पहनने को शर्ट और टी शर्ट दोनों हैं, लेकिन हमको ब्रैकेट में साफ साफ लिख दिया है कि यानी एक शर्ट या टी शर्ट, मतलब वो शर्ट पहन सकता है या वो टी शर्ट पहन सकता है, वो दोनों में से कोई एक ही पहनेगा। ऐसा नहीं है कि वो शर्ट भी पहन ले और टी शर्ट भी पहन ले। हालांकि फैशन के दौर में कुछ भी पहन लो सब फैशन ही है, लेकिन यहाँ पे कोई एक चीज़ पहनना है। तो शर्ट पहनने के दो तरीके, टी शर्ट पहनने के तीन तरीके। उसके पास मानो किसी होटल में बेड पर कुल पांच रखे हुए हैं शर्ट और टी शर्ट मिला के, तो उसको कितने प्रकार से पहन सकता है, तो फाइव अप्रोचेज से पहन सकता है। पोशाक को एक ऊपरी वस्त्र, पोशाक को एक ऊपरी वस्त्र के रूप में पांच, एक पतलून, एक पतलून, एक पतलून पहनना है। पतलून पहनने के उसके पास चार तरीके हैं, तो चार प्रकार से पहन सकता है, चार प्रकार से पहन सकता है, ठीक है ना। जूते की एक जोड़ी, शूज की एक जोड़ी, शूज की एक जोड़ी, तो शूज हमारे पास दो हैं और शर्ट टी शर्ट हमारे पास कुल पांच थे, शूज मेरे पास दो हैं, तो शूज को पहनने के दो तरीके, कोई एक पहन सकता है, ठीक है। और एक जैकेट के रूप में, जैकेट, जैकेट हमारे पास कितने हैं, दो हैं, तो एक जैकेट भी वो पहन सकता है, कोई भी एक पहन सकता है। तो चार पंजे बीस, बीस दूना चालीस और चालीस दूना अस्सी प्रकार से वो तैयार हो सकता है, अस्सी प्रकार से वो अपने कपड़े को पहन सकता है। अस्सी इवेंट्स हो सकते हैं जिस जो कि वो पहन सकता है, ठीक है ना। एक बार देख लीजिए, आपको सारी बात उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। किसी बच्चे को किसी प्रकार की कोई तकलीफ तो नहीं रही होगी, जहां तक हमें उम्मीद है कोई भी तकलीफ आप सभी को नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। आइए अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। सेम सवाल है लेकिन थोड़ा सा दिमाग नहीं लगाएंगे तो ये आपको गलत करा देगा, तो थोड़ा सा केयरफुल रहना, मैं आपको पहले से हिंट कर दे रहा हूँ। हाँ बिल्कुल साइड हट जा रहे हैं भैया, आराम से पहले सवाल पढ़िए। कह रहा है पिकनिक के लिए पैकिंग करते समय मोहन दो जोड़ी जूते, ध्यान रखना उसके जो शूज हैं वो दो जोड़ी हैं, और तीन शर्ट दो टी शर्ट। देखो ध्यान से, shirt S H for shirt जो कि दो जोड़ी जूते, तीन शर्ट है और दो टी शर्ट है, दो टी शर्ट है, टी शर्ट कितने हैं, दो है, तीन शर्ट हैं, दो टी शर्ट हैं, चार पतलून है, पतलून पी फॉर पतलून जो कि क्या है, चार है, पी फॉर पतलून जो कि चार है, और दो जैकेट पैक किए, मतलब J for J for jacket जो कि दो पैक किए, जे फॉर जैकेट जो कि दो पैक किए। पोशाक को एक ऊपरी वस्त्र, पोशाक को एक ऊपरी वस्त्र यानी यानी एक शर्ट या एक टी शर्ट का इस्तेमाल करना है।
एक पतलून, जूते की एक जोड़ी और एक जैकेट के रूप में परिभाषित किया गया। यदि ये लाइन महत्वपूर्ण है, यदि जैकेट पहनना वैकल्पिक है तो कितने पोशाक संभव है? मतलब जैकेट पहनना वैकल्पिक है, वो पहन सकता है और वो नहीं भी पहन सकता है। जैकेट पहनना पिछले सवाल में वैकल्पिक नहीं था। आप देखिए ना, पिछले सवाल में कह रहा है कि एक जैकेट के रूप में परिभाषित किया सकता है, कितनी पोशाक संभव है, लेकिन यहां कह रहा है कि कितनी पोशाक संभव है। यदि जैकेट पहनना वैकल्पिक है तो कितने पोशाक संभव है, मतलब ऑप्शनल है, वो जैकेट पहन भी सकता है, वो जैकेट नहीं भी पहन सकता है। तो आप हमें बताइए कि भैया क्या करना है। देखो कह रहा है पोशाक को एक ऊपरी वस्त्र, अब ऊपरी वस्त्र है उसके पास एक शर्ट या एक टी शर्ट, तो ऊपरी वस्त्र के लिए आपके पास शर्ट दो है और टी शर्ट आप, शर्ट आपके तीन है, टी शर्ट आपके दो हैं, तो ऊपरी वस्त्र पांच प्रकार से पहनेगा, क्योंकि वो शर्ट पहन लेगा तो टी शर्ट नहीं पहनेगा, टी शर्ट पहन लेगा तो शर्ट नहीं पहनेगा। उसके पास तीन रखा हुआ है शर्ट और दो टी शर्ट, मतलब पांच में से कोई भी एक पहन सकता है ऊपरी वस्त्र। तो उसके पास कितने तरीके हो गए मेरे लाल? उसके पास पांच तरीके हो गए। उसके बाद क्या कह रहा है, एक पतलून, पतलून पहनने के पास उसके पास चार तरीके हैं, कोई भी एक पहन सकता है। एक पतलून, जूते की एक जोड़ी तो शूज की एक जोड़ी देख लो, पतलून भी हो गया, शूज की एक जोड़ी तो शूज की एक जोड़ी क्या हो गई, दो, ठीक है ना, शूज की जोड़ी। और एक जैकेट के रूप में परिभाषित किया जाता है यदि जैकेट पहनना वैकल्पिक है। अब देखो उसके पास जैकेट पहनना वैकल्पिक है, मतलब वो जैकेट पहन भी सकता है, वो जैकेट नहीं भी पहन सकता है। तो जैकेट पहनने के उसके पास तीन ऑप्शंस हो जाएंगे बच्चे। विद्यार्थी लोग कंफ्यूज होता है, देखो वो पहन भी सकता है, नहीं भी पहन सकता है। अगर पहन सकता है तो एक तरीका उसको जैकेट वन पहनने का है, और एक तरीका उसको जैकेट दूसरा पहनने का है, और एक तरीका उसको जैकेट नौ पहनने का भी है। क्योंकि अगर पहना, अगर पहना तो उन दोनों में से कोई एक पहनेगा, दो तरीका, दो तरीका हो गया। नहीं पहना तो ये भी तो एक तरीका है कि वो नहीं पहना, वो हीरो बन के जाना चाहता है घूमने, वो नहीं पहना जैकेट, तो नहीं पहना अगर जैकेट तो ये भी तो एक तरीका है। तो कुल कितने इवेंट्स हो जाएंगे, तीन। तो यहाँ जैकेट पहनने के कुल तीन इवेंट हो गए। क्यों? क्योंकि अगर वो पहना तो दो तरीके होंगे, क्योंकि दोनों में से कोई एक पहनेगा, और नहीं पहना तो एक तरीका ये भी हो गया। तो कुल तरीके हो गए चार पंजे बीस, बीस दूना चालीस, और चालीस के तीन गुना हो जाएगा बच्चे क्या, एक सौ बीस, एक सौ बीस। क्या आप मेरी बात को समझ पा रहे हो? बहुत प्यारा सा क्वेश्चन था, इसका जवाब भी हमने बहुत प्यारा सा दिया है, और उम्मीद करते हैं आप जैकेट का जो वैकल्पिक केस है आप समझ पा रहे होंगे कि या तो वो पहला जैकेट पहनेगा, या तो वो दूसरा जैकेट पहनेगा, या तो वो दूसरा जैकेट पहनेगा, या तो वो तीसरा जैकेट पहनेगा, या तो वो तीसरा जैकेट पहनेगा। ठीक है ना, क्लियर है कि नहीं बताओ?
ठीक है ना। अब ये देखो बाबू क्या कह रहा है, कह रहा है लाल, पीले और नीले रंग में से एक या सभी रंगों का उपयोग करके पांच खड़ी पट्टियों वाले झंडे को कितने तरीके से डिजाइन किया जा सकता है। पांच खड़ी पट्टी वाले झंडे हैं, उसको कितने प्रकार से डिजाइन किया जा सकता है, उसको कितने प्रकार से डिजाइन किया जा सकता है। लाल, पीले और नीले रंग में से एक या सभी रंगों का उपयोग करके पांच खड़ी पट्टियों वाले झंडे को कितने तरीकों से डिजाइन किया जा सकता है। कितने कलर हैं? लाल रेड, पीले येलो, नीले ब्लू, ठीक है ना। तीन कलर है भाई, रेड, येलो एंड ब्लू, ठीक है ना। तीन रंग में से एक या सभी रंगों का मतलब किसी एक रंग का या सभी रंगों का मतलब पूरा फ्रीडम है, किसी एक रंग का बना दो, सभी रंग का बना दो, मिक्स बना दो, फलना बना दो, ढमका बना दो, किसी भी प्रकार से आप रंग सकते हैं। उपयोग करके पांच खड़ी पट्टियों वाले झंडे को कितने तरीके से डिजाइन कर सकते हैं। आइए पांच खड़ी पट्टी वाले झंडे, तो आइए बना लेते हैं। ये पहला झंडा, ये दूसरा झंडा, ये तीसरा झंडा, ये चौथा झंडा, एक दो तीन चार पांच झंडे हो गए। कितने हो गए? पहला झंडा, दूसरा, तीसरा, चौथा, कुल पांच खड़ी पट्टी के झंडे हो गए। इनको इन तीनों कलर में से किसी एक से या सभी से कर सकते हैं। तो पहली पट्टी को कलर करने के तीन तरीके, चूंकि इनमें से किसी को भी हम यूज कर सकते हैं। अब दूसरी पट्टी, तो ज़रूरी नहीं है कि जो कलर हमने यूज़ कर लिया है उस कलर का इस्तेमाल अब हम दोबारा यूज़ नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। अगर हमने इसको मान लिया रेड से भर दिया तो ऐसा कोई कंडीशन नहीं है कि अगला रेड से नहीं होगा, कोई कंडीशन नहीं है। कहा किसी एक से भर दो, रंग बिरंग भर दो, सभी का यूज़ करो, किसी एक का यूज़ करो, कोई कंडीशंस नहीं है। तो इस बगल वाले को भी इन तीनों में से कोई कलर यूज़ कर सकते हैं, बगल वाले को भी इन तीनों में से कोई कलर यूज़ कर सकते हैं, बगल वाले में भी इन तीनों में से कोई कलर यूज़ कर सकते हैं, बगल वाले में इन तीनों में से कोई कलर यूज़ कर सकते हैं। और सारी पट्टियों को भरना अनिवार्य है। इसका मतलब तीन तरीक का नौ तरीक सत्ताईस तरीक इक्यासी तरीक दो सौ तिरालीस, यानी टू फोर्टी थ्री तरीकों से, टू फोर्टी थ्री तरीकों से three into three into three into three into three, कुल तीन तरीकों से इसको डिज़ाइन किया जा सकता है, इसको डिज़ाइन किया जा सकता है। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई तकलीफ है क्या? जल्दी से बताओ। कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या, कोई तकलीफ तो बच्चे बता सकते हैं। अब ये मत समझ लेना कि मैंने येलो से यहाँ पे कलर कर दिया तो सबको येलो से ही भरा है, ऐसा नहीं है। आप येलो, रेड, ब्लू किसी का भी इस्तेमाल कर सकते थे।
ठीक है ना। उम्मीद करते हैं सभी को बात बहुत प्रॉपर तरीके से ढंग से समझ में आ गया होगा, किसी को कोई तकलीफ समस्या बच्चे बिल्कुल भी नहीं होगी। आगे next question on the screen right now. लाल, पीले और नीले रंग में से कोई भी नहीं या सभी रंगों का उपयोग करके पांच लंबवत पट्टियों वाला ध्वज कितने तरीकों से डिजाइन किया जा सकता है? लाल, नीले और ब्लू। देखो रेड है, सॉरी रेड है, ब्लू है और येलो है। लाल, पीले, नीले रंग में से कोई भी, कोई भी नहीं या सभी रंग का उपयोग करके पांच लंबवत पट्टी वाले ध्वज कितने तरीके से डिजाइन किया जा सकता है? तो आइए एक बार आप भी ट्राई करिए, ठीक है ना, आप भी एक बार कोशिश करिए, बताइए, देखते हैं कितने लोग बातों को समझ पा रहे हैं। जल्दी से बताइए भैया, ज़्यादा समय नहीं देंगे बच्चे, मैक्सिमम एक मिनट का टाइम रहेगा आपके पास। एक बार आप जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे कितने तरीके से आप कर सकते हैं। चलो अब आपने बोला था ना एक मिनट का समय आपके पास है। कह रहा है कि लाल, पीले और नीले रंग में से कोई भी नहीं या सभी। वर्ड्स पे ध्यान देना बाबू, बहुत ही प्यारा सा सवाल है। कह रहा है कि आपको लाल, पीला और नीले रंग में से कोई भी नहीं या सभी रंग, मतलब ध्यान देना एक इसमें नो कलर भी है, इसमें एक नो कलर भी है, मतलब रेड है, ब्लू है, येलो है, इनमें से कोई यूज करना है या कोई भी कलर नहीं। लिखा है ना, नीले में से कोई भी नहीं या सभी, मतलब या तो इनमें से या तो इनमें से नहीं, यानी नो कलर भी है, ठीक है ना, मतलब आप कलर यूज नहीं भी कर सकते हैं। तो ध्यान देना भाई मेरे लाल, यहाँ पे कितनी पट्टी है, तो पाँच, देखो एक दो तीन चार और पाँच, चार और पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच में से कोई भी नहीं या सभी रंगों का उपयोग करके पांच लंबवत पट्टियों वाला ध्वज कितने तरीके से डिजाइन किया जा सकता है? तो एक दो तीन चार तरीके, चार कलर है। क्यों? क्योंकि इसने कहा है कि तीनों में से कोई भी एक या सभी या इनमें से कोई भी रंग यूज नहीं किया जा सकता। मतलब मेरे पास चार कलर हैं कलर करने के, तो पहले वाले को चार में से कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। अच्छा, ये ज़रूरी नहीं है कि जो कलर यूज़ कर लिया वो बगल वाला यूज़ नहीं करेंगे। इसका मतलब इसको भी चार कलर से कर सकते हैं, इसका मतलब इसको भी चार कलर से, इसका मतलब इसे भी चार से, इसे भी चार से, इसे भी चार से। अब देखो ये चार एक देखो तो यहाँ पे चार का मतलब दो गुना दो, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार चार है, हर बार में एक चार में दो बार आ रहा है तो पाँच बार में दो आएगा दस बार। और दो के पावर दस आपको पता होना चाहिए एक हज़ार चौबीस होता है। याद रखना इस बात को, बहुत काम की चीज़ है। इसका मतलब हम कलर कर सकते हैं एक हज़ार चौबीस तरीके से। कितने तरीके से? एक हज़ार चौबीस तरीके से हम इसको कलर कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग इस बात को बहुत अच्छे से और गहराई से समझ पा रहे होंगे। ठीक है भैया, क्लियर है कि नहीं भाई बच्चे बताओ? बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, ठीक है ना। और आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना ध्यान रखना, आप सभी के लिए आपकी छोटी दीपावली शुभ हो। आप अपनी इस छोटी दीपावली और दीपावली में अपनी मंजिल को पाने के लिए एक नया कदम उठा सकते हैं अपने उत्कर्ष परिवार के साथ। इस दिवाली उत्कर्ष के साथ कीजिए अपने सपने को साकार। जी हाँ, उत्कर्ष दिवाली ट्रिपल धमाका ऑफर केवल 24 अक्टूबर से 3 नवंबर तक। दिवाली धमाका ऑफर 24 से 3 नवंबर तक चल रहा है। और ये जो धमाका ऑफर है वो उत्कर्ष के ssc एंड रेलवे के सभी ऑनलाइन कोर्सेज पर आपको मिल रहा है। Up to 90% discount, extra validity for three months, मतलब आपका जो भी कोर्स होगा उसमें थ्री मंथ्स की एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको ऐड हो जानी है। और आपको लाइव फ्रॉम क्लासरूम का बैच फ्री मिल रहा है, मतलब जो कोर्स आप बाई करोगे उसका लाइव फ्रॉम क्लासरूम मतलब ऑफलाइन का जो बैच है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको फ्री मिल रहा है। तो बहुत ही शानदार सा आपको ऑफर है, इसीलिए इसको ट्रिपल धमाका ऑफर बोला गया। और ये ट्रिपल धमाका ऑफर बच्चे ध्यान रखना, ये आपका 24 से स्टार्ट है और 3 नवंबर तक खत्म, मतलब 24 अक्टूबर से 3 नवंबर तक ही है। तो भैया देरी मत करना, अगर कोई आपका मन पसंदीदा कोर्स है तो इस ऑफर में इसका बेनिफिट आप ले लेना, वरना फिर ओरिजिनल प्राइस में आपको फिर ज़्यादा प्राइस कर देना पड़ेगा। साथ ही साथ अब उत्कर्ष ऐप में सभी टेस्ट सीरीज पर भी पाएं अप टू 90% डिस्काउंट। क्यों? क्योंकि आप सभी जब किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं, लाइक we have कुछ एग्जांपल्स भी यहाँ पे दिया हुआ है, तो किसी भी परीक्षा की अगर तैयारी करते हैं, जैसे आप पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं, आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं, रीट की कर रहे हैं या आरपीएससी की कर रहे हैं, मतलब राजस्थान पीसीएस की कर रहे हैं, कोई भी अगर आप करो, ठीक है ना, पब्लिक सर्विस कमीशन राजस्थान, कोई भी आप प्रिपरेशन करो तो परीक्षा से पहले अपनी परीक्षा की जांच करना बहुत ज़रूरी होता है। आप ssc दो, सीजीएल दो, सीडीएस दो, सीपीयूएसआई दो, SSC जीडी दो, रेलवे दो, किसी का भी दो, और परीक्षा से पहले आप 10, 15, 20, 25, 50 मॉक टेस्ट अगर लगा लेते हैं ना, तो आपकी बुद्धि खुल जाने वाली है। क्यों? क्योंकि अपनी एक आर एन डी डिपार्टमेंट है जो आपके रेस्पेक्टेड एग्जाम्स के रिगार्डिंग जो भी पिछले कई सालों में सवाल पूछे गए हैं उन्हीं पर आर एन डी डिपार्टमेंट अपना रिसर्च करके आपको सवाल आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन या उस पर आधारित और एक्सपेक्टेड सवाल आपके साथ रख रही होती है। तो टेस्ट सीरीज आपको बहुत कुछ सिखाती है। तो एक बार पहले सिलेबस अच्छे से पढ़ें और अपने साथ टेस्ट सीरीज के साथ जुड़ सकते हैं। मतलब बहुत से बच्चे पढ़ना चाहते हैं तो कोर्स ले सकते हैं, और बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो हम पढ़ चुके हैं सर, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो उत्कर्ष आपको 90% का ऑफ इस पर भी दे रहा है। तो चलिए भैया, ये ऑफर का फायदा जरूर उठाइएगा आप सभी लोग, चूंकि दिवाली आप सभी के लिए खास बनाने के लिए उत्कर्ष आप सभी के लिए ट्रिपल धमाका ऑफर लेके आ गया। चलिए अब आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ, और अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये क्या कह रहा है, लाल, पीले और नीले रंग में से एक या सभी रंगों का उपयोग करके पांच खड़ी पट्टियों वाला झंडा कितने तरीके से डिजाइन किया जा सकता है। देखो, लाल, पीला, नीले रंग में से एक या सभी रंग का इस्तेमाल करके पांच खड़ी पट्टी बना सकता है, कह सकता है। यदि दोनों बाहर की पट्टियों पर केवल लाल रंग का उपयोग किया जाएगा, मतलब बाहर की पट्टियों पर, दोनों बाहर की पट्टियों पर केवल और केवल लाल रंग का प्रयोग किया जाएगा। देखो कंडीशनल हो गया ये, एक पट्टी, दो पट्टी, तीन पट्टी, चार पट्टी। अब कह रहा है कि बाहर की पट्टियों पर केवल लाल रंग, बाहर की पट्टियों पर, देखो लिखा है ना, यदि दोनों बाहर की पट्टियों पर केवल लाल रंग का प्रयोग किया जाए, तो केवल अगर लाल रंग का प्रयोग किया जाए तो कितने तरीके होंगे, एक, क्योंकि रेड तो हमारे पास भरने के एक ही है, तो कितने तरीके हो जाएंगे भैया, एक। मतलब बाहरी पट्टी को भरने के लिए, बाहरी पट्टी को भरने के लिए अपने पास कितने तरीके होंगे, एक, चूंकि इसको सिर्फ और सिर्फ आपको रेड से भरना है, सिर्फ सिर्फ आपको रेड से भरना है, ठीक है ना। और कह रहा है इसका मतलब बाकी पट्टियों को हम किसी से भर सकते हैं। अच्छा ये भी नहीं है कि इसको जिससे भर दिया बगल वाला वो कलर नहीं होगा, इसको जिससे भर दिया बगल वाला वो कलर नहीं होगा, ऐसा भी नहीं है। तो ध्यान दो, अब मेरे पास तीन ही कलर था तो इसको हम एक तरीके से भरेंगे, इसको एक तरीके से भरेंगे, लेकिन इसको तीनों में से कोई भी कलर, इसको तीनों में से कोई कलर, इसको तीनों में से कोई कलर, तो तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस। इसका मतलब ये है कि twenty seven, twenty seven, twenty seven approaches हो सकते हैं, ट्वेंटी सेवन अप्रोचेज हो सकते हैं किसके भैया? लाल रंग, सॉरी पट्टी बनाने के, जिसमें बाहरी के दो जो पट्टियां हैं वो रेड ही होनी चाहिए। वो कैसी होनी चाहिए अपने पास? रेड ही होनी चाहिए, कंडीशनल है मेरे लाल, ठीक है ना। चलें आगे बढ़े, नेक्स्ट। अब देखो भाई, थोड़ा सा दिमाग लगाना, नहीं तो नज़रों का धोखा होना बहुत ही स्वाभाविक सी बात है। और इस तरह के क्वेश्चंस आपके परीक्षा में पूछ ले तो आप सभी फंसे नहीं भाई, क्योंकि ये वो टॉपिक है जो अनकवर टॉपिक है, जिसको हम लोग यहाँ पे कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। कह रहा है कि लाल यानी रेड, येलो, ब्लू रंग में से एक या सभी रंगों का उपयोग करके पांच खड़ी पट्टियों वाला झंडा कितने तरीकों से डिजाइन किया जा सकता है। ठीक है, लाल, पीले और नीले रंग में से कोई एक या सभी का प्रयोग करके पांच खड़ी पट्टियों वाला झंडा कितने तरीके से बना सकता है। कंडीशंस भी दे रहा है, ध्यान रखना। क्या है, यदि लाल रंग दोनों बाहरी पट्टियों पर ही इस्तेमाल किया जा सकता है। कह रहा है कि यदि लाल रंग दोनों बाहर की पट्टियों पर ही इस्तेमाल किया जा सकता है, इसका मतलब बाकी के पट्टियों पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मतलब रेड, येलो और ब्लू में जो रेड है उसके लिए कंडीशन है कि रेड लाल रंग के दोनों बाहर की पट्टियों पर ही इस्तेमाल किया जाएगा, बाकियों पर इसका मतलब नहीं किया जाएगा। इसका मतलब यहाँ पे तो तीनों प्रयोग हो सकता है, रेड, ब्लू और येलो, तो ये तीन कलर हो गए। यहाँ पे भी हो सकता है रेड, ब्लू और येलो, तो यहाँ भी कितने हो गए, तीन हो गए। अब बाकी के जो कलर बचे, अब बाकियों पर रेड कलर प्रयोग नहीं होगा, तो बाकियों पर सिर्फ दो ही कलर होगा। तो दो तरीके इसके, दो तरीके इसके, दो तरीके इसके, कोई कंडीशन नहीं है कि जो यहाँ रेड आ गया तो बाहर वाला रेड नहीं हो सकता है, बाहर वाला रेड नहीं हो सकता, ऐसा कोई कंडीशंस भी नहीं है, ठीक है ना। और कंडीशन भी दे दो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो तीन दूना छः, या ऐसे कर लो, तीन तरीका हो जाएगा नौ, और दो दूना चार दूना आठ, और आठ नवा हो जाएगा कितना, बहत्तर। सेवेंटी टू प्रकार से आप फिल कर सकते हैं, सेवेंटी टू प्रकार से आप फिल कर सकते हैं। ईमानदारी से एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना मेरे लाल कि क्या आपको बात सच में समझ में आ रही है या फिर कोई तकलीफ है। वैसे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये बातें बहुत प्यार से समझ में आ रही होंगी और बहुत ही शानदार तरीके से आप चीज़ों को सीख भी रहे होंगे।
ठीक है ना, बहुत बढ़िया। आइए अगला सवाल देखिए, लाल, yellow and blue, red, yellow and blue रंगों में से एक या सभी का उपयोग करके पांच खड़ी पट्टी वाला एक झंडा किस तरीके से बनाया जा सकता है यदि नीला रंग दोनों बाहर की पट्टियों पर उपयोग ना हो। यदि नीला रंग बाहर की दोनों पट्टियों पर उपयोग ना हो, इसका मतलब अंदर की पट्टियों पर उपयोग हो सकती है। भाई बाहर की पट्टियों पर उपयोग ना हो, इसका मतलब अंदर की पट्टियों पर प्रयोग हो सकता है। तो देखो कह रहा है कि यदि यदि नीला यदि यदि नीला रंग दोनों बाहर की पट्टियों पर उपयोग न हो, मतलब नीला रंग बाहर की पट्टी पर उपयोग नहीं होगा, मतलब रेड एंड येलो यहाँ होगा और यहाँ पर रेड एंड येलो होगा, बाकी के पट्टियों पर यूज हो सकता है। कौन कलर? नीला कलर। तो इसको भरने के कितने तरीके होंगे? दो ही होंगे। इसको भरने के दो ही होंगे, बाकियों के भरने के तरीके तीन होंगे। चूंकि कोई कंडीशन नहीं है कि ये कलर बगल में नहीं होना चाहिए, ये कलर बगल में नहीं होना चाहिए, ऐसा कोई कंडीशंस नहीं है, तो आपको इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी सब के सब तीन तीन तरीके होंगे। तो तीन दूना छः और या तो तीन तरीका नौ तरीक सत्ताईस दूना चौवन इंटू दो, तो दो चौके आठ, दो चौके आठ और दो पंजे दस, एक सौ दस तरीके से, एक सौ आठ तरीके से कर सकते हैं, एक सौ आठ तरीके से कर सकते हैं, वन हंड्रेड एट अप्रोचेज से हम कर सकते हैं। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है मेरे लाल? जल्दी से एक बार आप सभी विद्यार्थी कमेंट करके बताओ बच्चे, ठीक है, क्लियर है सभी को? चलो बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त और जिंदाबाद। तो आज के सेशन में मेरे लाल हमने अपने इस बेहतरीन वैरायटी के दूसरे जर्नी को कंप्लीट किया। तो उम्मीद करते हैं आप बढ़िया सीखे होंगे, एक अच्छी नॉलेज, एक अच्छी समझ विकसित हुई होंगी। आपको लग रहा होगा कि सर मैथ्स भी है और रीजनिंग का भी फीलिंग दे रहा है ये।
तो बहुत प्यार से सीखिएगा, समझिएगा, मज़ेदार तरीके से मेरे लाल, और अपना दीपावली कुछ खास बनाइएगा, मेहनत करिएगा, स्वस्थ रहिएगा, व्यस्त रहिएगा अपनी ज़िंदगी में। मैं धनंजय कल फिर मिलूंगा इसी जोश जज्बात के साथ। दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं भी दूंगा और साथ साथ एक बेहतरीन कंटेंट के साथ जुड़ रहा हूँ। तब तक के लिए मैं धनंजय, नमस्कार।
धमाकेदार दिवाली सिर्फ उत्कर्ष के साथ। इस दिवाली ट्रिपल धमाका ऑफर में मिल रहा है ssc और रेलवे के सभी ऑनलाइन कोर्स पर 90% तक की छूट, तीन महीने की एक्स्ट्रा कोर्स वैलिडिटी और लाइव फ्रॉम क्लासरूम कोर्स के साथ में रिकॉर्डेड कोर्स फ्री। लेकिन ये ऑफर सिर्फ तीन नवंबर तक है। Enrol now.